नमस्कार दोस्तों, आज हम high BP को कंट्रोल करने के लिए टेन टिप्स के बारे में बात करेंगे। अगर आप स्वस्थ हैं तो आप अगर इन टेन टिप्स को फॉलो करते हैं तो आपको आगे चल के high BP की समस्या होगी नहीं, या आपको प्री हाइपरटेंशन है, मतलब अभी अभी हाइपरटेंशन हुआ है तो आपको जो है हाइपरटेंशन की जो दवाई है उसकी ज़रूरत पड़ेगी नहीं, या ऑलरेडी अगर आपको दवाइयाँ चल रही है तो उसके डोज कम हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। मैं डॉक्टर प्रशांत मोरे और आपका स्वागत है doctor More's health tip channel पे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। आखिर तक मेरे साथ बने रहिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। तो नंबर वन टिप है कि आपको आपके डाइट में सोडियम की मात्रा कम करनी है, नमक की मात्रा कम करनी है। हमारा जो भारतीय खाना है, भारतीय खान पान है, इसमें नमक हम काफ़ी ज़्यादा मात्रा में लेते हैं। हमारे डाइट में लगभग 5000 मिलीग्राम नमक हम लेते हैं। तो ये जो नमक है डेली हमको 15 से मिलीग्राम लेना है, मतलब एक छोटा चम्मच जो रहता है उतना नमक हमको डेली डाइट में लेना है। तो आप क्या कर सकते हैं, धीरे धीरे आपके डाइट में नमक की मात्रा कम करते जाइए तो धीरे धीरे आपको कम नमक खाने की आदत होगी। और जैसे सलाद आप लेते हैं तो सलाद के ऊपर आपको ऊपर से नमक नहीं डालना है। आप फल खाते हैं तो उसके ऊपर भी आपको नमक नहीं डालना है। इस आपको डाइट में अचार और पापड़ कम लेना है, इसमें नमक ज़्यादा रहता है। इसके अलावा जो पैक्ड फूड रहते हैं, प्रोसेस फूड रहते हैं, जैसे बिस्किट है, कुकीज़ है, नमकीन, चिप्स, कुरकुरे, इनमें नमक की मात्रा ज़्यादा रहती है, तो इसको आपको अवॉइड करना है। इसके अलावा जो कैन फूड्स होते हैं और जो सॉफ्ट ड्रिंक्स होती है, एनर्जी ड्रिंक्स होती है, तो इसमें भी नमक की मात्रा ज़्यादा पाई जाती है, तो इसको नहीं लिया तो अच्छा रहेगा। अगर आप नमक कम लेते हैं, 1500 mg से कम लेते हैं डेली, तो आपका जो बीपी है पाँच से एट एम एम ऑफ एच कम हो सकता है। दूसरी टिप है, आपको डेली एक्सरसाइज करनी है। आपको रोज़ 45 मिनट तक एरोबिक एक्सरसाइज करनी है। ज़ोर ज़ोर से चलना ये काफ़ी लाभदायक होता है। आप रोज़ सवेरे 45 मिनट अगर ज़ोर ज़ोर से चलेंगे तो आपका ब्लड प्रेशर है ये कंट्रोल होने में मदद करेगी। अदर एक्सरसाइजेज जैसे साइकिलिंग, रनिंग, जॉगिंग, स्विमिंग, या अगर आपको डांस पसंद है तो आप डांस भी कर सकते हैं। तो डेली आपको एक्सरसाइज करनी है। अगर आप डेली एक्सरसाइज करेंगे तो आपको जो है आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने में मदद होगी। आपको जिम में जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ऑलरेडी आप जिम में जाते हैं तो आप वहाँ ट्रेडमिल कर सकते हैं, साइकिलिंग कर सकते हैं, इससे आपको फ़ायदा होगा। और जो एक्सरसाइज करते हैं रेगुलर करनी है। अगर इरेगुलर एक्सरसाइज करेंगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा नहीं। हफ्ते में कम से कम पाँच दिन आपको एक्सरसाइज करनी है। तीसरी टिप जो है उसमें आपको जो आपका डाइट है हेल्दी डाइट लेना है, मतलब आपको आपके खान पान में फल और सब्जियां ज़्यादा लेना है। इसके अलावा आपके डाइट में आप सलाद ज़्यादा मात्रा में लेना है और जो अनाज है ये पूरा अनाज लेना है। मैदा है, वाइट राइस है, इसको आपको अवॉइड करना है। जो प्रोसेस और पैक फूड्स रहते हैं उसको अवॉइड करना है। फास्ट फूड है, इसको आपको लेना नहीं है। और जो पोटेशियम की मात्रा है आपके डाइट में, जैसे नारियल पानी है, संतरा है, तो इसमें पोटेशियम ज़्यादा मात्रा में रहता है, तो आप पोटेशियम की मात्रा ज़्यादा लेंगे तो ये सोडियम की मात्रा को कम करेगा। फल और सब्जियां आप ज़्यादा मात्रा में लेंगे तो आपका जो पोटेशियम है बॉडी में वो अच्छा रहेगा और ये पोटेशियम सोडियम की जो लेवल है आपकी बॉडी की उसको बढ़ने नहीं देगा। जब आप खाना खाते हैं तो आपको खाने से पहले फल और सलाद खाना है। फल और सलाद के ऊपर नमक नहीं डालना है। और जो रोटी खाते हैं, अनाज खाते हैं, उसके पहले अगर आपने सलाद और फल खाए तो ये अच्छा रहेगा। आपके डाइट में आपको फैट्स कम लेना है, तली हुई फ्राइड चीज़ें जो है ये कम लेनी है, अचार कम लेना है, नमकीन कम लेना है। जो दूध लेते हैं आप उसमें जो क्रीम निकाल के जो दूध रहता है, स्किम मिल्क, वो लेना है। रेड मीट और जो चिकन है इसको कम करना है। इसकी जगह आप मछली ले सकते हैं। मछली में सालमन, मैकरेल, टूना, जिसमें हम बांगड़ा या रेवा कहते हैं, उसका सेवन कर सकते हैं। जो एग लेते हैं आप उसमें जो पीला पार्ट है उसको निकालना है और वाइट एग लेना है। तो अगर आप डाइट में आपके सुधार करें, अच्छा डाइट ले, तो आपका जो ब्लड प्रेशर है वो 11 एम एम ऑफ एच जी से कम हो सकता है। तो देखिए डाइट का कितना महत्वपूर्ण रोल रहता है। डाइट, एक्सरसाइज और सोडियम की मात्रा कम लेना, ये तीन चीज़ें आप करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। आपका बीपी ही नहीं बाकी भी अन्य बीमारियां हैं वो होने के चांसेस कम हो जाएंगे। चौथी टिप जो है, आपको आपका वज़न नियंत्रण में रखना है। अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो उसको कम करना है। हम बॉडी मास इंडेक्स से पता करते हैं कि आपका वज़न ज़्यादा है या कम है। अगर आपका बॉडी मास इंडेक्स 25 से ज़्यादा रहेगा तो इसका मतलब है कि आप ओवरवेट है और 30 से ज़्यादा है मतलब आप ओबेस है। तो इसके बारे में मैंने डिटेल वीडियो बनाया है, ऊपर आई बटन क्लिक करके आप उसको देख सकते हैं। आप एक्सरसाइज करके बैलेंस डाइट लेके आप आपका वज़न कम कर सकते हैं। अगर आप आपका एक्स्ट्रा वन के जी वेट कम करेंगे तो आपका जो बीपी है वन एम एम ऑफ एच जी से कम होगा। तो देखिए अगर आपका 10 के जी वेट ज़्यादा है और आप 10 के जी वेट धीरे धीरे कम करते हैं तो आपका ब्लड प्रेशर ये 10 एम एम ऑफ एच जी से कम हो सकता है। पांचवी टिप है, आपको स्ट्रेस नहीं लेना है।
आपको स्ट्रेसर्स आइडेंटिफाई करने हैं कि आपको वर्क लेवल पे स्ट्रेस है या फैमिली लेवल पे स्ट्रेस है, उसको आइडेंटिफाई कीजिए और सॉर्ट आउट कीजिए। अगर आप आपकी कोई हॉबी फॉलो करेंगे, जैसे गार्डनिंग है, सिंगिंग है, गाने सुनना है, बच्चों के साथ खेलना है, तो इसकी वजह से भी आपका जो मूड है वो फ्रेश हो जाएगा और आपका स्ट्रेस लेवल कम हो जाएगा। तो प्रयास करना है कि ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है और आपके जो एक्सपेक्टेशंस अगर ज़्यादा है तो वो प्रैक्टिकली उसके बारे में सोचना है। सिक्स्थ टिप ये है कि अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो स्मोकिंग छोड़नी है। टोबैको के अंदर निकोटीन रहता है, ये हमारी ब्लड वेसल्स को अंदर से जो है नुकसान पहुंचाती है, कंस्ट्रिक्ट करती है और हमारा जो दिल है इसको भी नुकसान पहुंचाती है। तो इसकी वजह से high BP की समस्या हो सकती है। तो आप टोबैको लेते हैं या स्मोकिंग करते हैं तो उसे आपको धीरे धीरे करके छोड़ना है। अगर आप शराब पीते हैं, अल्कोहल लेते हैं तो आपको अल्कोहल छोड़ना है, क्योंकि शराब से high BP की समस्या होती है, इससे लीवर भी ख़राब होता है। तो आपको शराब को धीरे धीरे कम करना है या ज़्यादा से ज़्यादा इसकी जो फ्रीक्वेंसी है ये कम करनी है। अगर आप डेली लेते हैं तो आप हफ्ते में लीजिए, हफ्ते में लेते हैं तो महीने में एक आध दो बार लीजिए। तो अगर आप अल्कोहल इसको क्विट करेंगे तो आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल होने में मदद होगी। आपको कैफीन अवॉइड करना है। अगर आप कॉफ़ी पीते हैं तो आपको कॉफ़ी अवॉइड करनी है, क्योंकि कॉफ़ी से जो है हाई ब्लड प्रेशर होता है। कॉफ़ी पीने के बाद एक घंटे बाद आपने ब्लड प्रेशर चेक किया तो ये 10 एम एम ऑफ एच जी बढ़ के आ सकता है। तो इसलिए हमें कॉफ़ी का सेवन नहीं करना है, क्योंकि ये आपके ब्लड प्रेशर को बढ़ाती है। योगा और मेडिटेशन का भी काफ़ी अच्छा रोल है। अगर आप नियमित तौर पे योगा या मेडिटेशन करते हैं तो आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल रहने में मदद होती है। ये आपके मन को शांत करता है और बीपी कंट्रोल रखने में मदद करता है। दसवीं महत्वपूर्ण बात इंपॉर्टेंट है कि आपको आपका ब्लड प्रेशर है ये रेगुलर चेक करना है, ठीक है, क्योंकि काफ़ी लोगों को ब्लड प्रेशर की समस्या होती है लेकिन उनको पता नहीं होता है कि हमें ब्लड प्रेशर है। इसलिए ब्लड प्रेशर को साइलेंट किलर कहा जाता है। ये धीरे धीरे आपका जो दिल है, दिमाग है, किडनी है, इसको डैमेज करता है। इसकी वजह से heart attack, stroke, kidney failure या जो आपकी आंखें हैं उसमें रेटिनोपैथी हो जाती है और आपको ब्लाइंडनेस भी हो सकती है। तो आपको ब्लड प्रेशर मॉनिटर करना है और अगर ब्लड प्रेशर काफ़ी ज़्यादा है तो डॉक्टर की सलाह लेनी है और आपको मेडिकेशंस लेनी है। लेकिन आपने जो टिप्स बताया है उसको अच्छे से फॉलो किया तो आपको ब्लड प्रेशर की समस्या होगी नहीं और नेचुरली ही विदाउट मेडिकेशंस आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहेगा।
इसके अलावा भी आपके मन में कोई शंका या सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब देने की कोशिश करूंगा। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर प्रशांत मोरे और हमने जो ये चैनल शुरू किया है डॉक्टर मोरेज हेल्थ टिप्स, इसका मुख्य उद्देश्य यह है कि हमें सोसाइटी से 90% बीमारियां जो है उसका इंसिडेंस कम करना है और ये हो सकता है, ये पॉसिबल है। इसकी तरफ हम ज़्यादा ध्यान देते नहीं हैं। हमारा ज़्यादा ध्यान रहता है कि अगर कोई बीमार हो जाए तो हम उसके इलाज पे ज़्यादा ध्यान देते हैं, लेकिन कोई बीमारी ना पड़े, ये व्यक्ति बीमार क्यों हो गया, इसके कारण क्या है, इसके ऊपर ज़्यादा कोई ध्यान नहीं देता है। अगर हमको हर बीमारी के कारण पता चल गए कि बीमारियां क्यों हो रही है, इसके पॉजिटिव फैक्टर क्या है और कौन से प्रिकॉशंस लेंगे तो हम बीमार नहीं पड़ेंगे, तो जो डिसीजेस है, बीमारियां है, वो कम हो जाएगी। तो हम जो वीडियो बनाते हैं उसमें ज़्यादा स्ट्रेस ये रहता है कि बीमारियों से कैसे बचा जाए। तो हमारा देश जो है अभी पूरी दुनिया में डायबिटीज़ और हाइपरटेंशन की कैपिटल बना हुआ है। तो जो अनहेल्दी लाइफस्टाइल है, अनहेल्दी खान पान है, उसके जगह हम हेल्दी लाइफस्टाइल फॉलो करेंगे तो डायबिटीज़ और जो हाइपरटेंशन है, हार्ट डिसीजेस है, उनसे हम मुक्ति पा सकते हैं। तो दोस्तों, हमारे चैनल पे बीमारियों से बचने के बारे में टिप्स दिए जाएंगे और अर्ली डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट पे ज़्यादा स्ट्रेस दिया जाएगा। इसके अलावा आप कोई सजेशन देना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। धन्यवाद।
अगर आपने यह वीडियो यहाँ तक देखा है तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए ताकि मुझे और ऐसे वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता रहे। और channel doctor More's health tips को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक करके ऑल पे सेट करना ना भूलें। धन्यवाद।